Hello friends, welcome to Ruby's home studio. आज मैं आपसे एक फेस स्क्रब और फेस मास्क शेयर करना चाहूँगी, जो मैं शेयर कर रही हूँ, जो स्किन brightening के लिए है और स्किन ग्लोइंग के लिए है। ये एक नेचुरल स्क्रब है, इसमें कोई केमिकल्स वे नहीं है, ये होममेड स्क्रब है, आप यूज़ कर सकते हैं। अगर कोई ब्राइड है तो ये थ्री मंथ्स पहले या टू मंथ्स पहले से अगर ये स्क्रब यूज़ करेंगे तो आपको कोई फेशियल की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैं आपको रेमेडी बताती हूँ कैसे यूज़ करते हैं, कैसे बनाते हैं। ये मैंने लिया है बादाम। मैंने बादाम को पूरा अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अच्छे से आप ऐसे ग्राइंड करके इसे एक बोल में या कंटेनर में डाल के रख लीजिए। और मैंने यहाँ पे लिया है रॉ मिल्क। आप जब दूध लेंगे तो दूध को बिल्कुल भी पकाएँ नहीं, कच्चा दूध से ही आपको ये बनाना है। और चलिए बता बताती हूँ मैं आपको कैसे बनाते हैं। तो पहले आप यहाँ पे वन टीस्पून मिल्क लीजिए और आप यहाँ पे ऐसा हाफ इतना सा आप यहाँ पे आलमंड पाउडर लीजिए, इसे अच्छे से मिक्स करिए। देखिए मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, लेकिन इसमें अगर आपको दूध में मिलाए बाद में आपको मालूम होगा कि कितने डालना है, तो आप इसे और डाल लीजिए इतना सा। इसे आप डाले बाद में आपको क्या करना है, इसे ओवरनाइट अगर आप दिन में लगाना चाह रहे हैं तो आप रात में इसे ऐसे मिला के फ्रिज में रख लीजिए, या तो आप इसे सुबह में मिला के रात में लगाइए। आप इसे फ्रिज में रख लीजिए। एटलीस्ट ये टू टू थ्री आवर्स तो भिगे हुआ रहना चाहिए, या आप ओवरनाइट भी इसे रख सकते हैं। बहरहाल इसे फ्रिज में रखिए आप लोग। और उसके बाद अपने स्किन पे आप इसे अच्छे से मसाज करिए। जैसे कि देखिए ये एक थोड़ा सा और, और ज़्यादा थिक हो जाएगा जब आप फ्रिज में रखेंगे, तो ये ठंडा ठंडा ही हमारे फेस पे लगाना होगा। तो after two to three hours के लिए आप जब इसे फ्रिज में रखेंगे तो ये बहुत ऐसे हो जाएगा। तो आप इसके बाद इसे क्या करिए, अपने स्किन पे जब ये लगाएंगे आप तो इसे ऐसे मसाज करिए, बिल्कुल स्लोली स्लोली आप इसे अच्छे से सर्कुलर मोशन में आपके फेस पर फेस लिफ्ट करते हुए, डाउनवर्ड पोर्शन में नहीं करिए, ऐसे अच्छे से लिफ्ट करते हुए आप अच्छे से इसे ऐसे मसाज करिए। जब आप मसाज करेंगे तो आप 15 टू 20 मिनट्स इसे ऐसे ही मसाज करिए, क्योंकि ये कोई हार्ड स्क्रब नहीं है, ये एक नेचुरल स्क्रब है और बादाम से हमारे स्किन में एक अच्छा सा brightening इफेक्ट आता है और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करती है। आप अगर ये रोज़ फ्रेश बना के रखेंगे तो ही आपको फ़ायदा होगा। आप टू डेज़ भी इसे रख सकते हैं, बट ये दूध है तो आप रॉ मिल्क यूज़ कर रहे हैं तो आप उसे नहीं रख सकते हैं, आप रोज़ बना के रखिए। ऐसे ही मसाज करिए। मसाज करेंगे आप तो रोज़ इसे मसाज करने के बाद इसे आप क्या करिए, अपने नेक पे भी मसाज करिए, आप इसे अपने बॉडी पे भी यूज़ कर सकते हैं।
तो आप इसे ऐसे मसाज करके एक ट्वेंटी मिनट्स अपने फेस पे ऐसे ही रखिए। उसके बाद एक वार्म वाटर से धो लीजिए और कोई मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। इससे आपके स्किन में एक ब्राइटनिंग इफेक्ट दिखेगा, आपकी स्किन ग्लोई दिखे, ग्लोइंग दिखेंगे, आपके अगर कोई डार्क स्पॉट्स है तो चले जाएंगे, आपके डार्क सर्कल्स जाएंगे और आपकी स्किन बहुत भी बहुत अच्छी ग्लो करेगी और आपके स्किन में एक अलग से शाइन दिखेगी। जो भी ब्राइड्स है अगर आप लोग यूज़ करना चाह रहे हैं तो आपके स्किन के लिए ये बहुत अच्छा फेशियल के जैसा काम करेगा। आप लोग यूज़ करिए। बादाम हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है और खाने में भी हमारे बहुत फ़ायदे होते हैं। अगर आप स्किन पे लगाएंगे तो और ज़्यादा फ़ायदे होंगे। ये स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करेगा। आप लोग इसे अच्छे से मसाज कर लेंगे अगर आप लोग ये यूज़ करेंगे। ये कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ब्राइड्स के लिए इसे at least two months at least two months तो यूज़ करना है। डेली यूज़ करिए। वीक में वीक में अगर एटलीस्ट आप फोर टाइम तो यूज़ करिए। अगर आप ये एक नेचुरल रेमेडी है, इससे आपको कोई हार्श नहीं होगा, ना पिंपल्स आएंगे, आपके पिंपल्स के मार्क्स जाएंगे और आपकी स्किन बहुत अच्छी होगी। फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई, अगर आपको ये मेरी रेमेडी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thanks friends, thanks for watching my channel.